अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, welcome back to Apna teacher dot com. आज हम बात करने जा रहे हैं, कुछ प्रीवियस बात ही करने जा रहे हैं, कुछ नई बात करने नहीं जा रहे। हमने ये वीडियो बनाने का सोचा कि कुछ चीज़ें डिटेल में डिस्कस तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं अपनी प्रीवियस वीडियो में, मगर ये वीडियो जो है ये क्विक रिकैप है एक तरीके से कि आप अपनी सारी वीडियोस का एक समरी बना लें, क्योंकि होता ये कि जब हम नोट्स प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो हम अमूमी तौर पे समरी बनाते हैं। जब हम समरी बनाते हैं तो उससे हमारी जो एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से है पेपर में हमें फ़ायदा हो जाता है। तो इसीलिए हमने एक वीडियो बनाई है जिसमें हम जो अब तक हम पढ़ चुके हैं डिमांड, सप्लाई और इक्विलिब्रियम को, उसको हम जल्दी जल्दी दोबारा से रिकॉल करेंगे और ग्राफ बनाएंगे। क्यों? क्योंकि माइक्रो इकोनॉमिक्स के पेपर में अमूमी तौर पे लोगों का इकोनॉमिक्स का पेपर रह क्यों जाता है, उसकी एक बुनियादी और बेसिक वजह यही है कि लोग जो है माइक्रो इकोनॉमिक्स के पेपर में ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन एग्जामिनर्स को नहीं दे पाते कि सप्लाई कर्व किस तरीके से ड्रॉ होता है, बच्चा नहीं समझ पाता। डिमांड कर्व पे स्टूडेंट्स नहीं समझ पाते कि वो नेगेटिव स्लोपिंग पे जा रहा है तो उसको किस तरीके से ड्रॉ करना है, सप्लाई कर्व पॉजिटिव स्लोपिंग की तरफ जा रहा है किस तरीके से ड्रॉ कर रहा है। और जब इक्विलिब्रियम पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें तो स्टूडेंट्स नहीं समझ पाते कि कब सरप्लस है कब शॉर्टेज है। हमने इन सब चीज़ों को कोशिश करी है, अपनी मैक्सिमम एफर्ट लगा के कोशिश करी है कि आपको डिटेल में चीज़ों को समझाएं। तो इसीलिए हमने सोचा कि एक रिकॉल वीडियो, एक रिकैप आपके लिए बना दें ताकि आप उसको जल्दी जल्दी समझ सकें। तो आइए देखते हैं इस, री, इस रिकैप में क्या बात कर रही है। डिमांड कर्व सबसे पहले यहाँ पर हम बनाते हैं। डिमांड कर्व में क्या था कि भाई प्राइस जैसे जैसे बढ़ रही है आपकी डिमांड क्या हो रही है, कम हो रही है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि यहाँ पर प्राइस आपकी 20, 30, 40, 50 मतलब बढ़ती जा रही है, इंक्रीज होती जा रही है और डिमांड आपकी कम होती जा रही है। यहाँ पर हमने इस चीज़ को देख लिया जो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी लॉ ऑफ डिमांड पे। तो इसका हम डिमांड कर्व बना लेते हैं जल्दी से कि जब हम प्राइस हमारी 20 थी, 20 रुपीज़ थी, तो हमारी क्वांटिटी डिमांड थी 500 यूनिट्स, मतलब कि क्वांटिटी डिमांडेड यहाँ पर आएगी। उसके बाद जब हमारी प्राइस 30 थी तो क्वांटिटी डिमांडेड 400 यूनिट्स थी, हमने इसको यहाँ ड्रॉ कर लिया। इसी तरीके से जब 40 थी तो क्वांटिटी डिमांडेड 300 यूनिट्स थी, इसको हमने यहाँ ड्रॉ कर लिया। इसी तरीके से 500 थी, 50 थी तो 200 हो गई। और फिर हमने इसके बीच में एक ग्राफ ड्रॉ कर लिया जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ये थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, जब आप स्केल से ड्रॉ करोगे तो वो एक बेहतर हो जाएगा। तो ये आपका हो गया डिमांड कर्व, ये आपका हो गया डिमांड कर्व।
ये हो जाता है आपका डिमांड कर्व। और हमने इसको डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं कि भाई ये नेगेटिव स्लोपिंग होगी। मैं तकरीबन लाख दफ़ा अपनी वीडियोस में बात कर चुका हूँ कि डिमांड कर्व हमेशा नेगेटिव स्लोपिंग पे जाएगा, इसको हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो हमने इस कर्व को देख लिया, डिमांड कर्व को क्या बोलता है, इसका शेड्यूल बना लिया। उम्मीद है इसको आपने क्विक रिकैप कर लिया होगा। और पुरानी और अगर और डिटेल में डिस्कस करना है कि लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है तो आप हमारी पुरानी वीडियोस को देखें, समझें और अपने नोट्स बनाएं, और कोई भी मसला हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। फिर हम बात करते हैं Supply कर्व की। Supply कर्व को बनाते हुए हम लॉ ऑफ Supply को रिकॉल कर लेते हैं कि जब जब प्राइस बढ़ेगी Supply बढ़ जाएगी। हम इस बात को डिस्कस कर चुके हैं। यही शेड्यूल भी कह रहा है कि आपकी प्राइजेस बढ़ती जा रही हैं, Supply भी आपकी बढ़ती जा रही है। जैसे मैंने आपको लॉ ऑफ Supply में बताया था, लॉ ऑफ Supply क्या कहता है। और उम्मीद करता हूँ कि इस लॉ ऑफ Supply को समझते वक्त इस बात को गौर में होगा कि अदर थिंग्स रिमेन कांस्टेंट का जो कॉन्सेप्ट मैंने दिया था, जिसमें अजम्पशंस थी तीन चार चीज़ों की, पांच चीज़ों की, तो वो उम्मीद करता हूँ कि आपको याद होगा। नहीं याद दोबारा वीडियो को देखें, दोबारा समझें क्या बोल रहा था मैं उस वीडियो में, और फिर इस वीडियो को देखें। तो इसमें हम बात करते हैं कि भाई प्राइस बढ़ रही है, Supply बढ़ती जा रही है, सिमिलर कॉन्सेप्ट है। जैसे कि बीस थी तो टू हंड्रेड था, बीस थी टू हंड्रेड था, तीस थी थ्री हंड्रेड था, फिर फोर्टी थी फोर हंड्रेड था, फोर्टी थी फोर हंड्रेड था, एंड then fifty थी फाइव हंड्रेड था। बिल्कुल सिमिलर जैसे हमने लास्ट वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं सारी चीज़ें। ये सारी चीज़ें हम लास्ट वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। बस एक क्विक रिकॉल रिकॉल है आपका, क्विक रिकैप है एक, ताकि आपको और बेहतर समझ में आ जाए। जल्दी जल्दी कुछ समझना है, कुछ शॉर्ट वे में समझना है तो यहाँ से समझ में आ जाएगा। जब पेपर में आप तो बैठेंगे, पेपर से एक दिन पहले ये वीडियो आपकी काफ़ी काम आएगी। Supply कर्व, ये Supply कर्व हमने ड्रॉ कर दिया, और ये क्या होता है, पॉजिटिव स्लोपिंग होता है, अपवर्ड की तरफ जाता है। Reason for, reason for positive sloping, reason for negative sloping, detail notes इसके आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे कि भाई क्यों नेगेटिव में होता है और क्यों पॉजिटिव में होता है। लास्ट वीडियो जो हमने बनाई थी वो बनाई थी Equilibrium of Demand and Supply, कि हमने ये डिस्कस कर लिया था कि भाई डिमांड कब Equilibrium पे, डिमांड और Supply कब Equilibrium पॉइंट पे आ जाएगी, कि वो कौन सी प्राइस होगी कि भाई डिमांड और Supply आपकी Equilibrium में आ जाएगी। तो यहीं पर हम देखने जा रहे हैं, हमने वही ये Supply कर्व हमने ड्रॉ कर दिया और यहाँ पर हमने डिमांड कर्व ड्रॉ कर दिया। ये डिमांड कर्व जो है बिल्कुल डिटेल इसी तरीके से बना गया है, Supply कर्व इस तरीके से बना गया है। तो ये चीज़ें कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। यहाँ पर हमने डिस्कस करा था कि भाई सरप्लस कब होगा, यहाँ आपका सरप्लस होगा हमेशा, यहाँ आपकी शॉर्टेज होगी।
यहाँ पर डिमांड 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 जो है, डिमांड आपकी पीछे की तरफ है और सप्लाई आपकी आगे की तरफ है, राइटवर्ड शिफ्ट हो रही है। और इसी तरीके से यहाँ पर आपकी गुड्स जो है वो सरप्लस अमाउंट में है, यहाँ पर गुड्स जो है आपकी कम अमाउंट में है। यहाँ पर आपका जो सप्लाई कर्व है वो बाहर की तरफ है, राइटवर्ड है, तो मतलब आपने ज़्यादा सप्लाई कर दी है, डिमांड आपकी कम है। और इसी तरीके से यहाँ पर आपने डिमांड कम है और सप्लाई, डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, आपको अपनी सप्लाई को बढ़ाना पड़ेगा in order to meet your demands of the consumer. तो ये यहाँ पर हमने देख लिया कि भाई ये इक्विलिब्रियम पॉइंट है 200 का जो हमारा शेड्यूल्स बता रहा है हमें। तो ये वाली जो प्राइस थी ये कौन सी प्राइस थी हमारी, equilibrium price. The price at which demand becomes equal to supply is known as equilibrium price. इसको हमने डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं लास्ट वीडियो में। उम्मीद है आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब हम इंशाल्लाह नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट वीडियो में मूव करेंगे। इन सब चीज़ों को आप डिटेल में देखें हमारी वीडियो को, कुछ समझ में ना आए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, इंशाल्लाह आपके कॉन्सेप्ट को हम क्लियर करेंगे। थैंक यू सो मच, अपना बहुत ख्याल रखिएगा।